Hello friends, welcome to Shiv Shankar chef channel. Shiv Shankar chef channel पे आज आप देखेंगे होम स्टाइल chicken tikka sandwich घर पे कैसे बना सकते हैं रेस्टोरेंट का टेस्ट में। तो चलिए रेसिपी की तरफ। तो सबसे पहले आपको वाइट sandwich ब्रेड लेना है, चिकन टिक्का ये है, ये रहा कैप्सिकम जुलियन शेप में, ये रहा ओनियन जुलियन शेप में लिया हूँ, ये रहा टमाटर और ये रहा आपका ब्लैक पेपर और ये रहा आपका white pepper, white salt, chaat masala और अमूल चीज़ आपको सबसे पहले लेना है। तो चलिए आपको बनाना कैसे है वो हम दिखलाते हैं। तो सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल में आपको कैप्सिकम, ऑनियंस और टमाटो जो आप जुलियन शेप में लिया हूँ उसको काट लेना है, सॉरी डाल लेना है। उसका बाद इसको अच्छा तरीका से इसमें हल्का सा वाइट सॉल्ट दे के मिक्स कर लेना है। मिक्स इसलिए कर लेना है क्योंकि 50% कुकिंग जो है आपको इस बॉल्स में ही हो जाएगा। आप बोलेंगे कैसे, तो क्योंकि इसको अच्छा तरीके से मिक्स करने के बाद जो है इसका अंदर का जो एक पानी होता है वो हम निकाल देंगे, जो sandwich गलेगा नहीं और ड्राई sandwich होगा, चिकन टिक्का सॅन्डविच खाने में भी टेस्टी लगेगा। तो हमने उसका पानी निकाल दिया हूँ और सबसे पहले ब्रेड में हम बटर लगा लेते हैं। तो हमने बटर को अच्छा तरीका से नाइफ से लगा लेते हैं, बटर नाइफ से। उसका बाद हम आपको आगे का प्रोसेस बतलाएंगे, लेकिन बीच में प्लीज़ आप लोग वीडियो को स्किप मत कीजिए, क्योंकि हम आपको सटीक रेसिपी नहीं, अच्छा से अच्छा, थोड़ा सा वीडियो लंबा होता है लेकिन मैं सारा वीडियो को अच्छा से बतला के आप लोगों के बीच लेके आता हूँ, जो आप लोग घर पे आसान से बना सकेंगे। तो हमने बटर लगाने के बाद आपने देखे, ये देखिए ओनियन, कैप्सिकम, टमाटो को जो हमने पानी निकाल चुका हूँ वो आपको sandwich ब्रेड्स के ऊपर में आपको ऐड करना है फ्रेंड्स। उसका बाद आपको चिकन टिक्का किस शेप में कटिंग करके ऐड करना है, चीज़ कब ऐड करना है और कैसे बनाना है आपको sandwich. बच्चे के लिए, बच्चे अगर आपको परेशान करते हैं तो मम्मी पापा मुझे चिकन टिक्का सॅन्डविच ही खाना है, तो किस टाइप को बनाना है आप ये चीज़ आसान से देख सकते हैं और घर पे भी बना के खा सकते हैं। चाहे तो आप बाज़ार से एक प्लेट चिकन टिक्का ले आइए, sandwich ब्रेड ले आइए और ये रेसिपी देखने के बाद आप घर पे आराम से बना के खा सकते हैं। और चिकन टिक्का देखिए हमने किस शेप में आपको कटिंग करके ब्रेड्स के ऊपर हम ऐड करते हैं। आप भी इसी शेप में कटिंग करने के बाद ब्रेड्स का ऊपर ऐड करें और अच्छा तरीका से चिकन टिक्का सॅन्डविच बना सकते हैं। लेकिन वीडियो यहीं पे ख़त्म नहीं होता है, बीच में स्किप मत कीजिए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और अच्छे हाथों से अच्छा कमेंट करना नहीं भूलिएगा। तो हमने सबसे पहले हल्का सा नमक, नमक ऐड कर लिया हूँ। उसका बाद थोड़ा थोड़ा ब्लैक पेपर आपको ऐड कर लेना है।
उसके बाद उस थोड़ा सा जो है आपको इस पर वाइट पेपर भी ऐड कर लेना है और लास्ट में जो है आपको इसमें चीज़ ग्रेट करके देना है, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा चाट मसाला ऐड कर लेना, क्योंकि आप chicken tikka sandwich बना रहे हैं तो थोड़ा सा चिकन टिक्का का फ्लेवर तो आना चाहिए और खाने के बाद मज़ा भी आना चाहिए, जो आपको मम्मी या पापा को बोलना पड़े जो ये रेस्टोरेंट जैसा ही मैं बना के खिला रहा हूँ। और उम्मीद करता हूँ जब आप लोग घर पे बना के खिलाएंगे इस रेसिपी को देखने के बाद अगर टेस्टी लगा तो प्लीज़ आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अच्छे हाथों से अच्छा कमेंट करना नहीं भूलिएगा, क्योंकि हम आपके लिए अच्छा से अच्छा रेसिपी लेके आते ही रहते हैं। तो चलिए अब हम फटाफट लेके चलते हैं ग्रिल के तरफ। तो ये देखिए फ्रेंड, आपको मार्केट में ये ग्रिलर आराम से बाज़ार में मिल जाता है। ये ग्रिलर आप लेके आएँ घर पे, छोटा सा sandwich ब्रेड से आप अच्छा सा sandwich बना के घर पे बच्चे के लिए खिला सकते हैं। और उम्मीद करेंगे जो आप लोग ऐसे ही रेसिपी देखने के लिए Shiv Shankar Chef channel पे बने रहेंगे और बीच में वीडियो को स्किप नहीं करेंगे। बार-बार मैं एक चीज़ को दोहराता रहता हूँ इसलिए क्योंकि आप लोग सोचते नहीं यहीं पे ख़त्म हो गया, लेकिन नहीं, यहाँ पे ख़त्म नहीं हुआ। आपको ये भी देखना है ग्रिल कैसे करना है, किस कलर में होना है और कितना मिनट करना है। मैक्सिमम आप कम, कम से कम इसको चाहे तो फाइव मिनट्स में भी ग्रिल कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने वीडियो को शॉर्ट करने के लिए ग्रिल फटाफट करके दिखलाया हूँ और ये ग्रिल हो चुका है ऑलरेडी। अब हम इसको किस शेप में कटिंग करेंगे और गेस्ट के सामने कैसे सर्विंग करेंगे तो वो देखिए, और कुकिंग भी अच्छा तरीका से सैंडविचेस का अंदर में हो गया है। तो ये देखिए फ्रेंड, हम इस शेप में कटिंग करेंगे। अगर यही बड़ा ब्रेड होता तो हम इसको चार पीस कर सकते थे, लेकिन ये आपको होम स्टाइल मतलब होम साइज का ब्रेड का बनाया हूँ, तो इसलिए इसको हम एक का दो पीस किया हूँ और गेस्ट के सामने किस तरीक़ा से सर्विंग करके देता हूँ। और आप लोग भी इसी तरीक़ा से बनाइए। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। अच्छा रेसिपी देखने के लिए Shiv Shankar Chef channel को विजिट कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए। ऐसे इंटरेस्टिंग रेसिपी हम आप लोगों के बीच लेके आता ही रहता हूँ और गेस्ट के सामने कैसे सर्विंग करते हैं वो चीज़ आप देखना नहीं भूलिएगा, अंत तक ज़रूर देखिए, बीच में स्किप नहीं कीजिएगा। हमने फ्रेंच फ्राई और कोल्सलो दे के sandwich को हमने सर्व किए। आज के लिए थैंक यू, फिर मिलेंगे न्यू रेसिपी के साथ।